नमस्कार, सभी मित्रो चैनल कहानी की पोटली पर आप सभी का स्वागत है। राजा ने कहा कि तुम मेरे कुर्ते का बटन बना सकते हो। सुनार ने कहा हुजूर यह कोई मुश्किल काम थोड़े ही है उसने कुर्ते का दूसरा बटन देखकर नया बना दिया और राजा के कुर्ते में फिट कर दिया। राजा ने खुश होकर सुनार से पूछा कि कितने पैसे दूँ सुनार ने कहा महाराज रहने दो छोटा सा काम था उसने मन में सोचा कि सोना राजा का था उसने तो सिर्फ मजदूरी की है और राजा से क्या मज़दूरी लेनी है राजा ने फिर से सुनार को कहा की नहीं नहीं बोलो कितने दूँँ सुनार ने सोचा कि दो रुपए मांग लेता हूँ फिर उसके मन में विचार आया कि कहीं राजा यह न सोच ले की एक बटन बनाने का मेरे से दो रुपए ले रहा है तो गाव वालों से कितना लेता होगा और कोई सजा न दे दे क्योंकि उस जमाने में दो रुपए की कीमत बहुत होती थी सुनार ने सोच विचार कर राजा से कहा कि महराज जो भी आपकी इच्छा हो दे दो अब राजा तो राजा था उसको अपने हिसाब से देना था कहीं देने में उसकी इज़त खराब न हो जाए और उसने अपने म दो गाव दे दिये इसी तरह जब हम प्रभु पर सब कुछ छोड़ते हैं तो वह अपने हिसाब से देता है और मांगते हैं तो सिर्फ हम मांगने में कमी कर जाते हैं देने वाला तो पता नहीं क्या देना चाहता है लेकिन हम अपनी हैसियत से बड़ी तुछ वस्तु मांग दे बस उसी से संतुष्ट रहो फिर देखो उसकी लीला वारे के न्यारे हो जाएंगे जीवन में धन के साथ संतुष्टी का होना जरूरी है